मैं पांच बाशा में बात कर सकता हूँ एकूली बैटली तो ये भी एक अलर्ट बोली है मुंबई या ही दी मुझको लगता है कि आप लोग मुझको एक समान दिया कि ये किताब रिलीज करने के लिए बुलाया इसलिए कि ग्रामी बारत के बारे में बहुत कम पब्लिश हो जाती है बहुत कम पब्लिश हो जाती है और अभी शेक ने इस किताब के लिए मैं देख रहा हूं मैं देख रहा था पिछले 5-10 मिनित में इसको समझने के लिए इसका इंपॉर्टन समझने के लिए आप ये नंबर लीजेए हिंदुस्तान की नैशनल अकबार जो हम कहते हैं नैशनल डेली ग्रामीन ग्रामीन कबर कितना चपते हैं फ्रंट पेज लीजिए दिल्ली में एक इंस्टिटूशन है सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज एंबास कर अराओ कोशी में वो 30 साल से मीडिया के ऊपर को अभी उनका अप्रेशन कम्ती हो रही है इसलिए कि मीडिया में इंट्रेस्ट नहीं है निख के बारे में मार्केट रिचिंसी के पास जाते है इनके पास नहीं जाते है लेकिन CMS का स्टड़ी में ग्रामीन ग्रामीन कबर के बारे में ये नमबर निकला ये एक साल का नहीं है पांच साल का एवरिज है फ्रंट पेज अफ दे नैशनल डेली ये ये भी एक जोक है नैशनल डेली कैसा डिफाइन करते है आप नैशनल डेली का मतलब जो भी जो भी अकबार जो भी अकबार जिसका एक एडिशन दिल्ली से निकलता है वो नैशनल डेली है हो सकता है कि सिर्फ दिल्ली में एक एडिशन है लेकिन वो नैशनल डेली है बाकि सब एंटी नैशनल है तो यह है नाशनल डेली लेकिन मतलब हिंदू, ताइम्स ऑफ इंडिया, इंडियन एक्स्प्रेस, पाइनियर, यह सब नाशनल डेली है और हिंदी काकबार भी जो दिली से एक एडिशन निकलती है तो नाशनल डेली का फ्रण्ट पेज में पांच साल का एवरेज, ग्रामीन कबर का स्पेस है जीरो, शुन्य दशमलव छे नाव परसेंट, 0.69, sorry, 0.67 परसेंट, शुन्य दशमलव छे साथ परसेंट, ग्रामीन कबर है ग्रामी निलाका में जनसंक्या क्या है? 69 परसेंट, 2011 सेंसस की प्रकार, 69 परसेंट अफ दशुन्य दशमलव छे साथ परसेंट, फ्रंट पेज में, अंदर वाला पेज में क्या होती है? अगर जनसंक्या का 69 परसेंट, आप 0.67 परसेंट देते हैं, बाकी पेज किस पे जाते हैं? फ्रंट पेज पे, 67 परसेंट, 66 तो 67 परसेंट, नई दिली, न्यू डेली, टेक्स, 66 तो 67 परसेंट, और ये, 6.67 परसेंट, ग्रावीन के, मैं कहा रहा हूँ आपको वो एग्जाजरेशन है, उतना भी नहीं है, क्यों दिख रहा है कि 0.67 परसेंट, इसलिए कि 5 साल का एवरेज है, उस 5 साल में 1 साल चुनाव का साल है, तो चुनाव के साल में बढ़ जाती है, 8-10 परसेंट तक जाती ह है, अगर चुनाव का साल निकल जाते हैं, उससे निकलते हैं, तो 0.20 परसेंट होती है, 0.25 परसेंट होती है, उतना ही गिर जाती है, तो इसलिए इतना कब्ती रहती है, है, serious reporting, news, anything on Gramin Barat, फिर, Abhishek जैसा किया, पत्रकर जो करता है वो बिना incentive से किया, उसका idealism और passion से कर चुका है, आपको कुछ promotion नहीं मिलने वाला है, कुछ recognition नहीं मिलने वाला है, by doing this, this kind of journalism, जब मैंने किताब लिखा, वो जमाना बदल रहा था, तो एक recognition मिला, तब भी मैं एक बात बताता हूं आपको, वो किताब का नाम, everybody loves a good run, मैंने नहीं दिया वो ना, वो एक, बिहार का उस जमानी में, जारकन सौथ बिहार था, ना, एक छोटा सा किसान, marginal present ने हमको ये नाम, कैसा दिया उसने, मेरे साथ गया, पलामूद, डाल्टन गंज, लाते हार में हम पहुंचा एक दिन, तो मैंने सोचा, सरकार आफिस में जाएंगे, जो सरकल आफिस है, ये सब है, उसका नाम था, किसान का नाम था, राम लकन, पता नहीं वो फॉल्स नाम था, अडर्डरॉड आफिस था, पता नहीं, और वहाँ बैदेवे, बीडियो नहीं कहते हैं, उसको बीटी डियो कहते हैं, ब्लॉक दे डेवलप्मेंट ऑफिसर, जब तक उसका पचीस परसंट नहीं मिलता है, तो कोई काम नहीं चलता है, तो मैंने पूचा, राम लक्कन, ये लोग सब कहां गया है, यार, बीडियो नहीं है, सर्कल आफिसर नहीं है, चपड़ासी भी नहीं है, कोई नहीं है, वो उसने बोला, लोग सब तीसरी फसल लेने के लिए गया है, I felt a little stupid, मैं तो history का student हूँ, ये तीसरी फसल किया चीज़ है, तो मैंने कहा, देखो यो ये, मैं जानता हूँ रभी, मैं जानता हूँ कारियस, 1500 साल पहले एक तीसरी फसल था, जाहिद या कुछ नाम का हूँ, जाहिद, तो अभी है नहीं, तो ये क्या तीसरी फसल के बारे में आप बत करें, उसने कहा, अच्छा आप जानता नहीं, यहां का तीसरी फसल है drought relief, बस, उसका पकड़ने के लिए सब लोग है, तीसरी फसल, ऐसा नाम आया था, और उसने कहा कि यहां तो हम लोग सब अकाल से बहुत पसंद करते हैं, बड़े लोग, इसले कि इतना पैसा कमाते हैं, बड़े लोग, जो विक्टम है, वो अलग है, वो सफर करते हैं, ऐसा ही है, वो भी नाम एक ग्रावीन रहवाक्षी से किताब का ना लिया, हम बहुत पसंद करते हैं, अकाल यहां, उसने काल लिए, तो देखिये ये, अभी शेक का जो कंटेंपरेरी जर्नलिस हैं, पिछले 20 साल में किसके ओपर किताब लिका है, एक तीन डजन बुक है, मार्केट इकनॉमिक के बारे में, इंडिया, ट्रांस्फोर्मेटरी, प्रोग्रेस, यह सब, कॉलमिस, दिली में बैटे वाले हैं, तो कितने किताब निकला ऐसा, ग्रामीन बारत के बारे में, एक निकला में कह सकता हूँ, आपको, जैदीप हर्डिकर का, चेस्ट बाई डेवलप्मेंट, बढ़िया किताब, यह थिए हथ, फन्तस्सिक बूक है, तु, अभी हिंदी में अभिषेख का किताब, यह बहुत इंपर्तन है कि ऐसा, बढ़िग को इंपास्ट है, तो इसा बढ़िशेख का किताब, आपको, पॉलिग्टे भी रिवीड बाईम, एक यह बहूत इंपॉत में इसा, कि अपॉत और जो आपने यहां निकार कितनी आजाद है ग्रामीन पत्रकारों की कलम देखे अभी पिछले चे साल में तीन-चार रिपोर्ट निकला इसके बारे में मतलब पूरा सिरफ ग्रामी पत्रकार का नहीं लेकिन पूरा देश का वाट इस्टेटस और प्रॉब्लम ऑफ जर्नलिस उस तीन-चार रिपोर्ट में एक रिपोर्ट सेंटर फोर प्रोटेक्शन ऑफ जर्नलिस्स युए से ने निकला और उसमें माहिने फॉर्वर्ड लिखा इंट्रोड़क्शन माहिने लिखा तो अलग-अलग नंबर आती हैं इसलिए कि अलग-अलग क्रेटीरिया निकलते हैं कि जर्नलिस्ट पे असॉर्ट काउन है जर्नलिस्ट काउन है स्ट्रिंगर काउन है इसमें बहुत सारा डिस्कॉशन होती है लेकिन जिस हर रिपोर्ट में एक कॉमन फैक्टर आप देख सकते हैं आज से तीन साल पहले तक तीन-चार साल पहले तक नैंटीन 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 वन सो गिना हुआ है पत्रकारों पे असॉर्ट जितने लोग मरे हैं उसमें सौट परसेट कस्बाईय और कस्बाईय और ग्रामिन पत्रकार बड़े शहर से एलीट जर्नलिस्ट से एक भी नहीं था जब तक 2014 तक 1314 तक 100 बिफोर 2013-14 100 परसेंट ऑफ एटैक्स ऑफ फेटल एटैक्स जहां आदमी मर जाते हैं वो स्मॉल टाउन जर्नलिस्स एंड ग्रामिन पत्रकार इसलिए कि इन लोग का कुछ प्रोटेक्शन नहीं है और अगर इनको कुछ होता है तो उनका डेली का जो ओनर है वो डिजॉन करते हैं यह हमारा आदमी नहीं है और जर्नलिस्म में भी कुछ मीडिया में भी बहुत कुछ बदलावाया पिछले 20 साल में बैटे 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 पत्रकारिता और मीडिया में बहुत कुछ बदलावाया पिछले 20 साल में एक तो अब बहुत लोग भूल गया हिंदुस्तान का पत्रकारिता का ट्रेडिशन्स क्या अभी थीन साल के बाद दो फर्स्ट इंडियन ओल्ड मैगजीन न्यूस्पेपर मैं अगस्टस हिकी विकी डिकी उसको मैं काउंट नहीं करता हूं वो टैबलोइड वाला अंग्रेजी वाला है इंडियन ओल्ड अकबार जो सीरियस अकबार था तीन साल में अभी दो हजार बाइस में उसका टू हंड्रेट एनिवर्स्री होने वाला है वो राजा राम मोहन रॉय का मिरातुल अकबार आप जान लीजे वो राजा राम मोहन रॉय का अकबार पहला अकबार वो वो बंगाली में नहीं था फार्सी में था वो मगल कोर्ट का इलीट का लैंग्वज बाशा था उस समय पार्सी पर्शियन तो पार्सी में था Miratul Akbar ऐसा एक पत्रकार था राजा राम मोहन राई और उसने उसके बाद में भी ऐसा पत्रकार आये था 170 साल का एक ट्रेडिशन था Human, Humanitarian and Human ये उसका ट्रेडिशन था पहला दिन से अगर कौमुदी संग बाद या Miratul Akbar राजा राम मोहन रोई का ऐसा आयता सती के किलाफ कैमपेड विद्वा री मैरिज कैमपेड फीमेल इंफैंटी सई और या चिल्रन, गर्ल चिल्रन लिटरसी, एड्यूकेशन इस टाइप का इश्यू लेके इस टाइप का मुद्दू लेके वो दे लेके हैं, आगे वो वेर यूर्मोस्ट वो वेर यूर्मोस्ट प्रोलिफिक जर्नलिस्ट दुनिया में कितने पत्रकार हैं, जो हंड्रेड वॉल्यूम्स अफ कलेक्टेड वर्क्स है, दो है आपकी देश में, एक का नाम मोहंदास करमचंद, दूसरा बाबासाहिब अबेड कर, ये दो लोग, दोनों पत्रकार्ता, हम भूल जाते हैं आज इस में जर्नलिस्ट, दे पब्लिष्ट हंड्रेड वॉल्यूम्स अब वर्क, और लोग ये भी ये भी भूल जाते हैं कि जब पिछले साल मैंने पंजाब में गया, मुझको बहुत disappointment हुई कि, वहाँ भी सब लोग जाते हैं बगत सिंग, political martyr, political activist ये नहीं जाते हैं कि वो professional पत्रकार था वो उसने 12 से ज्यादा magazines में लिखा चार में regularly लिखा और चार बाशा में लिखा पंजाबी, उर्दू, इंदी and English उसने बगत सिंग ने पहला लिखा अकाली magazine में, पंजाबी लिखा फिर वीर अर्जुन में लिखा था, प्रताब में लिखा था लेकिन ये प्रताब नहीं है जो आच है वो बंद हो गया, 50s में ये रोट इन प्रताब, ये रोट इन कीर्थी, उसका पॉलिटिकल राइटिंग्स कीर्थी magazine में आई एक नवजवान लड़का चार बाशा सैखडों आर्टिकल्स लिखे जो पॉलिट तैम ही वस हैंग इंग्ड इच ट्वीटीट्री मैं हर समय मैं सोचता हु थाइस साल में मैंने जर्नलिसम शूरू किया इस्टाट इन जर्नलिसम अच बड़की थीट्री ये आपका ट्रेडिशंस है पिछले तीस साल में बदलाव क्या आया Family ownership से, individual ownership से, Trust ownership से Corporate जगत की ownership में गया आपका मीडिया सबसे बड़ा मीडिया ओनर है देश में Mukhe Shambani सबसे अमीर आदमी है Wealthiest man in India Mukhe Shambani देखे आप लोग देखते हैं ETV, ETV Hindi सेटिविंधि मराटि यह सब एनाड़ू टीविशा एक जमाने साल पहले फंद्रा साल पहले वो सब एनाड़ू टीविश का चैनल है आज। शिरफ तेलगू चैनल चोड़के बाखी 19 मनीज एटीवी चैनल, एटीवी मल्यालम एटीवी करनड एटीवी हिंदी, एटीवी मराटी यह सब मुकेशंबानी का प्रपर्टी है और कैसा करीदा, एक ट्रस्ट बनाया और वो ट्रस्ट उनके लिए उसको क्रीदा मुझको बहुत मजा लगता है कि वो ट्रस्ट का नाम है इंडिपेंडेंट ट्रस्ट, जितना इंडिपेंडेंडेंट है समझो, इंडिपेंडेंट मीडिया ट्रस्ट से वो करीच के यह सब स्टाइट किया, और ग्रामीन पत्रकार, स्ट्रिंगर उस समय से उनका, दे रेली बिगें तो सफर अलॉट, क्यों, दो मेजर अक्टिविटीस हुआ, फ्रम उनिस सव पिचाइट से पहला, कॉर्प्रेटाइजिशन करने के लिए, आप सब जाते हैं, क्या करना है, यूनियन को हटाना है, संगटन को कतम करना है, तो वो किया, समीर जैन साब ने, टाइम्स ओफ इंडिया में, और बाकी सब अक्बार उसको इमिटेट किया, एक दो अक्बार में यूनियन संगटन बचा था, सबसे पहले, वो कैसा कतम करना है संगटन, फर्स्ट मास्टर स्ट्रोक उसका, एम्प्लोईमेंट से कॉंट्रेक्ट पे आगे, एम्प्लोईमेंट पे कॉंट्रेक्ट पे आगे, ग्यारा महीने पे कॉंट्रेक्ट आप है, है हाटवा महीने में आप मैं आपका एडिटर हूँ मैं बुलाता हूँ आपको बताता हूँ विनीद आप इस पर लिको शरत पवार को बहुत कंप्लिमेंट्स दे दो इसको गाली दे दो आपका 90 दिन का रेनिवल है जो कुछ मैं कहता हूँ आप करने वागा है जब मैंने पेड निउस का स्टोरी मैंने ब्रेक किया है बेरी प्राउड अफिट अश्रोक चबान का उस दिन जिस दिन वो स्टोरी आया था एक सीनियर बराटी जनर्नलिस्ट मुझको फोन किया बहुत सीनियर पत्रकार बहुत सीनियर पत्रकार मेरा भी मैं 39 यर्स है वो 41 यर्स है उसने कहा अरे यार कल मेरा अकबार में मैंने नाम नहीं देता हूँ विचारा वो आज भी पत्रकार है और आउटस्टेंडिंग पत्रकार है उसने कहा यार मेरा पत्रकार में कल एक फ्रंट पेज आ रहा है बड़ा कैबिनेट मिनिस्टर के बारे में उसका इंटर्व्यू और कुछ स्टेटमेंट्स है मेरा नाम पे आ रहा है और उसने कहा वो सब परसंट पेज निउस है और मेरा नाम के नीचे चाप रहा है तो मैंने पूछे क्या हुआ तो बड़े बाई क्या हुआपका नाम पे आ रहा है पे निउस कुछ साल पहले हम सब वकिंग जर्नलिस एक्ट के अंदर ता है वी बर अडिन त्मीर अज़ंज किण जर्नलिस एक्ट लेकिन मेरा अगबार में उसने कहा, मेरा अगबार में 11 महीना कॉंट्रेक्ट है खल मुझको एडिटर ने संपाधक ने बुलाया इनकी कैबिन में और वो कैबिन में कौं बैटा था? ब्रैंड मैंड ब्रैंड मैनेजर, CFO, Chief Financial Officer, CEO of the company, और एडिटर और उसने कहा, देखो, एक बड़ा चीज आया हमारे पास आप, ये बड़ा कैबिनेट मिनिस्टर है, तो बड़ा पत्रकार का नाम भी होना चाहिए उस पे तो आप तोड़ा देखो, इंप्रूब भी करो, आप अच्छा लिखता है तो उसने पूचा, साब ये कहां से आई, हाँ वो तो प्यार एजन्सी से आया है ना, पब्लिक रिलेशन्स एजन्सी से आया था, आप तोड़ा इंप्रूब करो, सुधार करो, तो मैंने कहा, आप क्या बोला? तो उसने कहा, हमको साइना है, क्या बोलो? ग्यारा महीना कॉंट्रेक्ट पे हूँ, अभी आट महीना हो गया है, मेरा एक बेटे कॉलेज चोड़के अभी नौकरी दून रहा है, मेरा माताजी हस्पेटल में है, आइस्यू में, हम, दो लड़के, दो बच्चे हैं जो स्कूल चोड़के कॉलेज में जा रहा है, प्राइवेट कॉलेज में, और गर का 30,000 रुपिया, EMI, मैं दे रहा हूं, हर महीने, क्या मैं हीरो बन जाओ क्या? तो मैंने, what could I say? I could not tell him to be a hero and lose his job, कभी-कभी आदमी वो भी करता हैं, hero बन के, गढद में बाईबmember बेरोजगारि में, तो यह है, corporatization में पूरा transformation हो गया, media में, और journalism का, journalism का, एक understanding, उसका philosophy, और corporate का philosophy, बिलकुल अलग है, जब पत्रकार जाते हैं, वो देखते हैं, story क्या है, what is the story, कबर क्या है इसमें, ये कैसा बोलू, इसका evidence कैसा करू, वो पत्रकार का thinking है, उसका मानसिक्ता वो है corporate का ideal है, corporate का जो important thinking है, वो revenue और profit, उनका interest नहीं है कि, अभिशेख ने इतना बढ़िया story किया, बिहार से या उत्तरकंट से, उसको ये देखते हैं, वो ये देखते हैं कि, अभिशेख story में, मुझको कुछ revenue मिलेगा या नहीं, revenue नहीं मिलने वाला है, तो मैं नहीं चापता हूं ये, I will cover you if I get money out of covering you, वो cabinet minister से पता नहीं, एक करोड का रुपिया deal था, उसमें बड़ा interview, 3000 words, 4000 words, election pension, okay, so ये हैं, corporate, corporate philosophy, corporate मानसिक्ता और पत्रकार का मानसिक्ता, अलग-अलग है, तो मैं कह रहा हूं कुछ, 1990 से, मीडिया और जर्नलिस्म दो अलग entity बन दे, जर्नलिस्म हम करते हैं, मीडिया दंदा करते हैं, profit making करते हैं, उसका sole purpose वो ही है, that is what has happened to journalism, journalism has been reduced to a revenue stream, we have reduced journalism to a revenue stream, Samir Jain ने मुझको कहा, Sainabji, journalism is a business like any other business, टीक है, journalism is a business like any other business, मैं मानता नहीं, it is not a product like any other product, अरे आपका toothpaste चे महीने आप बेच सकते हैं, वोई toothpaste, कल का अक्बर आज बेच सकते हैं, media is a business, TV is a business, newspaper is a business, journalism is a business नहीं है, वो एक calling है, it is from our heart and soul that we do journalism, तो जर्नलिस्म का बांशिक्ता अलग है, and that's why I'm saying, buy this book, read this book, तो, attacks on journalism, ग्रामीन पत्रकार और ये कस्बाई का पत्रकार, 90% attack, 100% attacks, 1913 तब उन्ही के ऊपर हुआ, और ये भी interesting है, जितना बड़ा attacks on journalism हुआ, fatal attacks, उसमें एक भी पत्रकार नहीं था, जो अंग्रेजी में reporting करते हैं, वो भी एक class hierarchy है, है, सब, सब हिंदुस्तानी बाश्यों में, जो reporter है, आटक्स उसके उपर हैं, वो ground level पे हैं, वो grassroots पे हैं, all the attacks, the six huge 27 deaths in 15 years, committee for protection of journalists ने जो report, निकाला मैंने उसका introduction लिका है, मैंने, I went through list after list, I went through list after list, एक भी अंग्रेजी वाला पत्रका नहीं था, एक था जो अंग्रेजी में भी reporting किया, दूरदर्शन श्रीनगर का एक reporter, वो दोनों, हिंदी और अंग्रेजी में किया था, तो the risk to, अभी क्यों और क्यों बढ़ गएगी, हा, इस देश में corporate जगत का power, mining operations में, SCZ land acquisition में, mining operation में, SCZ land acquisition में, यह सब काउं cover करते हैं, ग्रामीन पत्रकार cover करते हैं, जब बड़ा explosion हो जाती है, पॉस्को में, दॉस्को में, कहीं, फिर नगरी पत्रकार वहां, आ जाते हैं, तीन गंटे के लिए, photo लेते हैं, quote लेते हैं, और बाग जाते हैं, तो, और अगर, ऐसा ही cover हुआ पॉस्को, आज तक कोई भी एक बड़ा अकबार, यह report नहीं किया, कि पॉस्को का जो दो ग्राम, दो गाउं, रेजिस्ट किया, उसका, वो संगर्ष में जीत गया, they have won their struggle, they have thrown पॉस्को आउट फोड़िशा, अभी और क्या कर रहा है, जिंडाल को ले रहा है, जहां पॉस्को फेल हुआ, जिंडाल को ले रहा है, सिरिफ ग्रामिन पत्रकार रिपोर्ट कर रहा है इसको, और कस्भाई पत्रकार, और, क्यों, जिंडाल एक बड़ा एडवर्टाइजर है भाईया, पॉस्को एक बड़ा एडवर्टाइजर था, एंडरॉन एक बड़ा एडवर्टाइजर था, जिंडाल एक बड़ा एडवर्टाइजर था, काउन उसके किलाफ लिखते हैं, आपका पैसा बंद हो जाती है अकबार में तो यह है कॉपरिटाइजेशन ओफ दे मीडिया में एक ट्रैंस्फोर्मेशन आ गई जहां खबर हैस बिकम फंक्शन ओफ रेविन्यू यह पहला इंपॉर्टेंट चीज है दूसरा दो हजार तेरा चौदा से कुछ एक बदला आया Assault and Attacks on Journalism में एलीट जर्नलिस पे भी आ गया और सीनियर पीपल जो शहर में रहने वाले हैं उनसे भी उनके उपर भी अटेक्स शुरू हो गया सबसे पहला काउंता नारेंद्र डाबोलकर पांच साल के बाद उसका सॉल्व नहीं हुआ क्राइम सब जानते हैं सब जानते हैं नारेंद्र डाबोलकर सिर्फ एंटी सूपर्स्टिशन एक्टिविस नहीं था पच्छी साल एक मैगजीन चलाया है यह एक रणा मैगजीन फोर 25 यह पॉलिस ने उस केस लेके वीकन करके वीकन करके इसलिए कि उस समय तक संग परिवार का सरकार आ गई पॉलिस उस केस को इतना अभी भी वह फैमिलीस आर सेइंग दी प्लीज रमूव दिस फैमिली इस प्लीडिंग यही इंवेस्टिगेटर और इंवेस्टिगेटिव ऑफिसर रखो इसलिए कि एक नवजवान पोलीस वाला वा अच्छा काम कर रहा था उसको ट्रैंट्फर तक दिया दूसरा गोविंथ पांच सारे गोविंथ पांच सारे शीप्या का लीडर ता रेड यूनियन लीडर ता लेकिन हिस्टोरियन और न्यूस्पेपर कॉलमिस्ट ता रेग्यूलर तीस साल से उपर कॉलम लिखावा गोविंथ पांच सारे सुना ना तो उसका भी उसका मोस्ट फेमस वर्ट क्या था एक किताब वो वोस्ट शिवाजी राशनल अप्रोच नॉट रिलिजिए अप्रोच नहीं राशनल अप्रोच शिवाजी का था और उसने ये दिखाया कि शिवाजी चत्रपती शिवाजी महराज एक सेक्यूलर किंग था उसका पर्सनल बोडिगाड का पतान अफगान पतान मुसलिम वो उसका बैटल मुगल एंपायर के किलाफ वो पुलिटिकल बैटल था फॉर पावर और उसका पूरा लेटर से दिखाया पैसंट्री की तरफ क्या एटिट्यूड है उसका शिवाजी महराज ने पता नहीं दस-पंदरा चिट्टी लिका है उनकी ओफिसर्स को यू विल न बुक नाइटीन एटीटी टू में लिखा था गोविन पांसारे जी है यस बेस सलर था हूँ शिवाजी कहूं था यह किता था और गोविन पांसारे 2005 से ज्यादा एटेक किया यह फंदमेंटलिस्ट लोग पे हर कॉलम जहां भी वो बाशन देते हैं यह कॉलम लिखते हैं फंदमेंटलिस्ट लोग को एटेक किया और उसको असाशनेट किया गर गर के सामने और देखो प्रोफेसर एम एम कलगुर्गी एकडेमिक इंटलेक्श्वल पब्लिक इंटलेक्श्वल स्कॉलर और कॉलमिस्ट जर्नलिस्टा रिगूलर कॉलम कनड़ा में अर्टिकल्स लिखता है रिगूलर लिए उसका भी वो भी रहा है यह चार के इन लोग के बीच में कॉमन क्या था? रैशनलिस्ट, अंटी सुपरस्टीश्ट, रैशनल तिंकिंग, यह उनका कॉमन चाउता है रिग प्रोफाइल एलीट वर्किंग जर्नलिस्ट, गवरी लंकेश्ट, गवरी लंकेश्ट को जब मारा, विन अर्डर गवरी ल से, all were writing in Indian Languages, not one, गवरी लंकेश्ट भी उसका में लैंक लांड़िजट को जर्नलिस्ट गमनुट्र्र, अंग्रेजी नहीं, गवरी लंकेश का में लनकेश्ट, गवरी लंकेश्ट बीुसका में लांगविच्त अनाट, अंग्रेजी नहीं, गवरी लंकेश्ट था में लि ज्यादा से ज्यादा उसका जो प्रोटेक्शन होते हैं जब हम शेहर में है या अपर कास्ट अपर क्लास से आते हैं उसका एक इंशॉरंस है लेकिन पिछले पांच साल में वो इंशॉरंस का प्रीमियम भी डबल हो गया सबको मर रहे हैं सबको मर रहे हैं और मैं ये भी कहता हूँ कि देखिए जो सबसे बड़ा इवेंट्स हुआ पिछले तीन दो साल में सबसे बड़ा इवेंट्स जो हुआ मेंस्ट्रीम प्रेस जो नगरी प्रेस कह जाती है नगरी प्रेस कह सकते हैं कॉर्परेट मीडिया कह सकते हैं मैं कॉर्परेट मीडिया बोलता हूँ उसको पिछले दो साल में जो इतना बड़ा इवेंट्स हुआ तीन साल कह सकते हैं दी मॉनिटाइजेशन और जीस्टी उस उसका ज्यादा से ज्यादा असर कहा पड़ा ग्रामीन बारत में और आप देखिए में बड़े कॉर्परेट मीडिया में कितना आर्टिकल है ग्रामीन बारत में क्या इंपक्ट हुआ डी मॉनिटाइज़िश्ट अभी जैस्वाल जी बैटा है यहां जिसके उपर F.I.R किया है यह मिड़े मिल्स का जैस्वाल जी बाहां बैटा है जहां आपको कंग्रेजुलेशन्स आइस सेल्यूट यू जैस्वाल जी ने वो आप सब जाते हैं कौन सा स्टोरी था वो नमक वाला रोटी और F.I.R डाल दिया इ मॉनिता इजीशन के बाद अब कितने स्टोरी देखा कि मिड़े मिल्स में क्या हुआ हर राज्य में देखो कितना स्टोरी था मैं पांच गिना नहीं सकता हूँ उसका क्या हुआ हुआ महाराष्णा म माव इत्स एरंच OUR स्टेट इटि थे रिच स्टेटे इडुरा मिड़े मिदे मिल्स कतम हो गया एक दो महीने के लिए क्यों इसलिये कि मिदे मिदे मिल्स में यहू या चावल कॉंट्रेक्ट पे लेते हैं बाकी सब डेली कैश पर्चेस पो लेते हैं अंडा, फायर वूड सब डेली पर्चेस है या वीक्ली पर्चेस होगा फायर वूड वीकली पर्चेस होगा लेकिन बाजी डेली पर्चेस होती है तो सब कतम हो गया अरे इस देश में खरोडों बच्चे वो मिड़े मील में बैट के क्या खाया चावल और एक येलो कलर लिक्विड जिसको सांबार बोते है दाल का जो ड्रेनेज है वो सांबार बोलके उसको दिया इसका रिपोर्टिंग कौन कर सकते है और कौन किया शिर्फ ग्रामीन पत्रकार कसभाही पत्रकार शिर्फ लेकिन आप ताली बजा रहे हैं लेकिन मैं यह भी आट कर रहा हूं कि आपका आपके ऊपर जो तनाव है वो बढ़ने वाला है हम यह भी डिस्कस करना है कि उसके बारे में क्या कर सकते हैं आता हूं उसमें आपके अभी यूपी में इतना इश्यू बन गया गाय, स्ट्रेक काउस है या नहीं बड़ा इश्यू है ना यह मुझको समझ में नहीं आते हैं और यह जो गाय को बजन गाते हैं वो गाय और देशी गाय के बारे में कुछ नहीं जाते हैं कुछ नहीं जाते हैं महाराष्टा में एंटी कॉव स्लोटर का एक्स्टेंड कर दिया 2015 में और क्या हुआ पूरा बॉम्बे जू बैकलला में सबसे बड़ा जू है जाता है ना बॉम्बे जू उसमें बाग और शेर को चिकन दे रहा था चिकन यह हसने का या रोने का इसको आप जाते हैं एक शेर मीट चाहे तो कितना चिकन को मरना है आप समझेंगे वो चिकन जनोसाइड बन जाते है एक शेर को फीड करने के लिए फिर बी बी सी जितना टी वी क्रूज आ गया वो सब स्टोरी बन दिया उसमें शेहर में स्टोरी बन गया और सरकार ने देरे देरे रात को भीफ दिया उसको इसलिए कि the big cat started losing weight they were losing weight very fast फिर रात को भीफ जोरी में भीफ दिया उसको रात को तो ये शहर में हुआ, टीवी क्रूज सब आये, गाउं में क्या हुआ, आप सब जाते हैं, प्रग्रामिन पत्रकर, हर 10-15 गाउं में एक कैटल मार्केट होता है न, कैटल मार्केट होती है, जब आप IAS में जाते हैं, जब आप IAS का प्रोबेशनर हैं, वहाँ आपको ये बात सिखाते हैं, जब कैटल मार्केट में, जब आप नया प्रोबेशनर, एप्यूटी कलेक्टर, सब कलेक्टर में आये हैं, आपका ये सबक सिखाते हैं, तपर की, जब कैटल मार्केट का, केटल मार्केट का प्राइस केटल मार्केट में प्राइस जब 30% गिर जाती है इसका मतलब आपका उस जिल्ले में क्राइस है रूरल क्राइस है when ग्राइस है वन कैटल प्राइस फॉल बाइ 30% और लोड लेकिन डी मोनिटाइजेशन के बाद कैटल प्राइसिस तीस परसेंट से नहीं गिरा असी परसेंट से गिरा असी परसेंट से गिरा बहुत सारा कि और देखिए ये थाट प्रोसेस देखिए मैं ग्रामीन इलाकों में काम करता हूँ और मैं रहता हूँ शहर में तो मैं आपको दोनों तरफ से ये फोकस करता हूँ ये गाई के ऊपर उसका कैलकुलेशन क्या था जो महाशे इस कैलकुलेशन किया कि हमने कौउस लॉटर बंद करेगा तो यह यह horrible muslimat को हम एक सबक सिखाएंगे the aim was to hurt the muslims यह clear था यह नहीं जानते हैं इन लोगों को role of cattle economy in the rural economy कुछ नहीं जानते हैं कितने लोग involved हैं उसमें तो जब यह बंद कर दिया क्या हुआ cattle market का prices 80% से गिर गया 80% से गिर गया तो हा बुचर्स जो है करेशी जो है वो सफर हुआ आहा तालिया वो सफर किया उसने ही I wanted to punish them I have punished them लेकिन cattle market का दलाल वो सब है OB से उसका भी कतम हो गया अभी आप cattle ना बेज सकते हैं ना करीज सकते हैं करीदने के लिए पैसा नहीं है बेजने के लिए हिम्मत नहीं है तो और कौन सफर किया किसान किसान का उसी जाते मराटा मुसल्मान OBC मराटा और अंत में लोइस्ट एरिया में सेक्टर में काउन सफर हुआ भूरी तरह अरे मेक इन इंडिया बोलते हैं मेक इन इंडिया के सौ साल पहले महाराष्ट्रा में मेक इन इंडिया ब्रैंड तरह एक को लापूरी चपल और को के लिए इसरिक हो जो आप मुसल्मान तब करने के लिए किया मुसल्मान को फनिष किया OBC को पनिश किया Maratha किसान को पनिश किया सब अपरकस्ट किसान को पनिश किया जिनके पास 4-5-6 गाई था जब हमने Maratha Wada में एक आत्मी को Times of India में भी ये रिपोर्ट आया कि एक आत्मी के पास 10 गाई रहा Maratha किसान वो बोला कि देखो में और वो स्टार्विंग डेथ क्यों ड्राउट था अखाल था तर्वस अवेरी बिग ड्राउट पांच साल का ड्राउट चल रहा है Maratha में तो वो उसने हम वो ये सद आय के नोट फीड मैं फैनली अरे फैनली को काना नहीं दे सकता हूं इन दस गाय को कैसा देता हूं तो रिपोर्टर ने उसे पूछा आप क्यों इसको मार्केट में लेके नहीं जाएंगे वो बहुत बहुत मार्केट में हमको हाईवे पे हमको कतम कर देंगे ये बजरंगल वी एच्पी लो तो मैं नहीं जा सकता हूं तो आप क्या कर सकते हैं ये सट आप तो वाच माइ कवस डई वही कर सकता हूं और चर्ट नहीं है उत्रा कट में जितने लोग इसके बाद उनका गाय लेके ये फॉरस्ट के एज में अबैंडन कर दिया आप लेपर्ड और शेर को आप अच्छा फ्री मीट दे रहे हैं लोग बुके मर रहे हैं और देश में ये कैसा काउंटिंग करते हैं देखिए आप एक सेंसस है हर पांच साल होने वाला है इसका All India Livestock Census बोल जाती है कह रहती है All India Livestock Census लेकिन 2017 Census अभी क्या है 2019 December तक पहुंच गया हमने अब तक पूरा Census नहीं निकाला और 2019 February तक एकसर्ट भी नहीं दिया दो 2017 में होना Census वो 2016 में काम शुरू हो जाती है 2018 January मैंने उनसे पूचा Ministry से अरे क्या हो रहा है आपका Livestock Census शुरू भी नहीं हुआ मालू मैं क्या जवाब दिया साब इस बार हमने लिखके नहीं करना है टाबलेट पे कर रहे हैं तो हजारों सरकारी एंप्लोई को टाबलेट काईसा यूज करना है वो ट्रेनिंग चल रहे हैं यह इस में तीन साल दिले दो साल डेट अड़ाई साल दिले जस्टिफाई किया फिर मैं यह रिपोर्ट आइं लुकिंग अट Livestock Census फ्रू नाइटीन निटीस जब लिबरलाईजेशन आया जब ग्लोबलाईजेशन आया क्या हुआ इनमे 2003 Census से 2002, 2007, 2012 हार पांच साल हार हार Livestock Census में जिस टाइप अफ लाइफ स्टॉक गरीब आजबी के पास रहते हैं वो डिक्लाइन हो रहा है Camels डिक्लाइन हो रहा है Sewers डिक्लाइन हो रहा है Goats and sheep डिक्लाइन हो रहा है हार साल हार सेंसर में और cattle में कितना सबसे बड़ाएन कांच्छा है Cattle तो Ohh Total numbers बढ़ रहा है लेकिन कभी-कभी Lेकिन सबसे बड़ाएन क्यांच टल भी डिक्लाइन हो रहा है सबसे बड़ाएन कांच्छा क्या Animal Husbandry Establishment, सब प्रमोट कर रहा है, Exotic Species, Crossbred, Swiss Brown, Holstein, Jarsi, इंडिया में एक जाया category भी आया, करनाल में आप जाएंगे तो बताएंगे, आदा जर्सी, ये क्या चीज़ है, ये किस चडिया का नाम है, आदा जर्सी मतलब देशी गाई उसका जर्सी सीमन से इंप्रिग्नेट किया, उसको आदा जर्सी के थे, मेरा किताब में पहला कहानी इसी के उपर है, लेकिन 2006-07 में मन मोहन जी के साथ मेरा परस्नल एक्सपिरियंस बता रहा है, दो-तीन बार हमसे बात किया क्या करना है, मैंने कहा है यह प्रदानमंत्री जी, हर किसान कैटल ब्रीडर नहीं है, हर किसान कैटल को पल नहीं सकते, अगर आप यादनी को गाई देते हैं, आपको उनको एक्सपर्टीज भी देना है, तो 2004 से पांच शे तक विदर्बा का क्रिशी संकट हैट पे रहा, मैंने जितने भी खत लिखा उनको, गाव सरकार को, यह मत करना, यह मत करना, आके एक स्टेट सरकार ने, राजय सरकार ने और केंद्रिय सरकार ने साइक्डो बैस और एक्सोटिक गाई दे दिया, और क्या हुआ, जो विक्टम्स है, जो बेनिफिशिरी है, वो पूरी तरह बैक्रफ्ट हो गया, उस गाई को पालने के लिए कम से कम तीन सव रूपिया पर डे होती है, और हर हफते दो बार आप वेटरनेरी डॉक्टर को बुलाते हैं, उसका टेंपरेचर वो बिचारा योरप का टेंपरेचर पे, उसका इवोल्यूशन हुआ योरप के टेंपरेचर में, आप यवतमाल में रखिये, हां, 47 डिग्री सेल्सियस में, वो ऐसा ही क गाई दिया, पहले 6 महीने में 20 मर गया, और जो फैमिली उसको पाल रहे हैं, वो बैंकरप्ट हो गया, एक कमलाबाई गुडे, विद्वाती, फार्मर सुईसाइड का, उसका हस्बेंड पती ने सुईसाइड किया, तो मैंने तीन दिन देखा, लोंग्शागली गाउं वर् गुडी आउरत, एक बड़ा बैंस लेके, करनाल का बड़ा बैंस लेके, हर स्ट्रीट में जा रही है, तो मैंने बोला, कमला जी, गुडे बाई, गुडे बाई, कमला बाई आपने, क्या कर रहे हैं इस बैंस के साथ, इस बैंस के साथ आप क्या कर रहे हैं, साब, जो लेता है उसको लेने दे तासे इतना बढ़िया बैस है वो बोला साहब यह बैस नहीं है यह बूत है मेरा पूरा परिवार से ज्यादा काती है अगर उनका maintenance cost minimum 2800 रूपिया है अरे यार अगर आप किसान को 2800 रूपिया डेली देते है कोई agrarian crisis नहीं है इफ फार्मर गेट 250 रूपीज अडे क्रिशी सरकती कतब उस गाय का उस बैस का minimum maintenance cost 250 actual maintenance cost 300-400 रूपीज पर दे और हर दिन हर हफते veterinary doctor आते एक और एक और आदमी मेरा सबसे बड़ा experience इसमें एक एक किसान educated किसान B.Sc. Science था वो बहुत पी के आया मेरे सामने जब जितना भी मैंने कहूं मनमोन सिंग्जे को तब भी वो distribution किया इसलिए कि विलासराव देश्मुक ने कहा नहीं नहीं मैं जानता हूं हाँ साइना तो पत्रकार है मैं तो एक चोटा सा गाउं से आया हूं मैं तो farmer हूं corporate farmer है वो टीक अलग बात तो एक रात 8 बजे गाउं में गुम रहा था एक आदमी आया बड़ा बैंस लेके तो उसने कहा मैं आप काउन है मेरे गाउं मैं तो मैंने कहा साब मैं पत्रका हूं हाँ आपका demands, interest के बारे में लिखने के लिए आया हूं उसने कहा देखो यार आपको मैं एक अच्छा काम करता हूं हाँ आप मुझको पैसा देके discount पे देता हूं आप ये 22 करीद लो तो मैंने कहा देखो यार मैं पत्रकार हूं मैं 22 करीद के क्या करता हूं तो उसने कहा देखो समझो वो बहुत पिग गया, he had drunk a lot उसने कहा समझो ये कोई साधारन बैस नहीं है ये प्रदानमंत्री का बैस है लेकिन ये 2007 में हुआ, उसने 6 में लिखा ये बोला प्रदानमंत्री का बैस है, special है लेकिन और और गया ये conversation बैस है फिर मैंने कहा देखो यार मैं शेहर का रहने वाला हूँ, रहईवासी हूँ, मैं क्या लेकिए जाओ फाइनली उसने कहा, ठीक है आप पत्रकार लोग बिल्कुल यूसलेस है यार, कुछ नहीं कर सकते हमारे लिए आप नोटबुक निकालो, मैं नोटबुक निकाला, लिको मेरा मागी, तो मैंने उसी समय 2006, 2007 में पे कमिशन निकला न, 6th पे कमिशन, 6th पे कमिशन निकला उसने, उसने बोलो, उसने कहा देखो, लिको, लिको मेरा मांगी यह है अब अगले पे कमिशन आएगी है जितने बाबु लोग को आपने 40,000 इंक्रिमेंट दिया 20,000 इंक्रिमेंट दिया सब बाबु लोग को ऐसा एक गाई दे दो ऐसा एक बाइस दे दो इंक्रिमेंट हमको दे दो किसांको क्या demand है बढ़िया है, he said you give the increments, उनलोग को बैस देदो, ये आसाइट बैस देदो और एक एकर देदो उसको पालने के लिए, लेकिन हमको पैसा देदो, कैट देदो, तो ये, what is the amount of damage that has happened in the countryside, वो सब कुछ natural disaster cyclone से नहीं हुआ, वो हमारे आर्थिक नीती से हुआ, it has happened by human economic policy, by economic policy, by deliberate policy, और उस policy के साथ, क्या बढ़ गई देश में? असमांता, और जब असमांता बढ़ गई, सबसे ज्यादा बढ़ गई, ग्रामीन बारत में, ग्रामीन बारत में, ग्रामीन बारत is at the receiving end of inequality, ग्रामीन बारत is at the receiving end of inequality, आपको दो नंबर देता हुआ, 1991 ये नाया अर्थिक नीति के पहले, इस देश में एक भी डॉलर अरब पती नहीं रहा, एक भी नहीं था, जीरो, शुन्य, उसका नंबर, फिर Forbes billionaires का, Forbes magazine आप लोग कुछ लोग जानते हैं इसके बारे में, वो global capitalism का वो पुजारी है, तो उसका, साल 2000 में, जो 1991 में 0 था, शुन्य था, अरब पती, डॉलर अरब पती, साल 2000 में 8, 8, modest progress, फिर 2012 में 53 डॉलर अरब पती, 53 डॉलर अरब पती, और 2018 में 121 डॉलर अरब पती इस देश में, और वो आपका जनसंक्या क्या है, 130 करोड से ज्यादा, उस 130 करोड जनसंक्या से, 121 व्यक्ति, 121 ज्याद, आदमी मतलब ज्यादा से ज्यादा आदमी, तीन-चार महिला हैं उसमें, और वो 121 व्यक्ति, उनका दन दावलत का वैल्यू क्या है, हिंदुस्तां का जीडिपी का बाईस परसेंट, 121 व्यक्ति, ग्याद इस एक्विवलेंट तो 22 परसेंट दो और ज्यादा है, ज्याद सब्सक्राद परदू नो सचाइट इस व्यक्ति, that kind of inequality और उसका इंपैक्ट आप देख सकते हैं ग्रामीन बारत पे 2011 का सेंसस में दिकाया कि सबसे बड़ा माइग्रेशन हुआ इस देश की इतिहास में जो सेंसस पार्टीशन के बाद आया उसमें भी इतना नहीं दिखता है कि माइग्रेशन गाउं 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 छोड़के लोग भाग रहा है कुछ नवकरी के लिए कुछ काम के लिए कुछ भी लाइगलिवड के लिए डूंड रहा है दे आर गोईंग आउट इस सर्च अफ वर्क आप ने एक जॉब नहीं क्रिएट किया जो किसान वारनासी जिल्ला चोड़के जाते हैं जब अग्रिकल्चर कॉलाप्स हो जाते हैं वो लखनाओ में जाके क्या उसका इन्फोसिस में काम के मिलेगा क्या हाँ मिल सकते हैं कैंटीन में चाय बांटने के लिए वो काम मिल सकते हैं और कुछ काम नहीं मिलेगा तो पूरा कॉलाप्स हो गया इस एकनामिक पॉलिसी से और असमानता से और फार्मर का जनस्ख्या बहुत कम हो गया इस नाइटीन निफिन सेलशस ओर दो हजारहा सेलशस में आप देखिए किसान का जनस्ख्या 500,150,500,150,000,000,000,000 से गिर गया है देश में और वो कहां गए? कहां गए है वो डेट सौल लाग किसान? दूसरा कॉलम में आप देख सकते हैं. जैसा किसान का कॉलम कॉलाप्स हो रहा है, केत मजदूर का कॉलम बढ़ रहा है. मतलब जितने लोग लैंड लॉस हुआ, जितने लोग गिव अप कर दिया केती बारी में और लेबरर बन गई है. देखिए आपका और ये रिपोर्टिंग कर सकते हैं. मेरा पूरा इसका रिपोर्टिंग हुआ, सेंसस के एक तरफ सेंसस से और दूसरी तरफ हमारा ग्रामीन पर्सनल कॉंटेक्ट्स, जो ग्रामीन पत्रकार हैं, वो मेरे साथ गुपते हैं जब मैं जाता हूं विदर्बा में, या आंध्रा में, तलंगाना में, कहीं राजस्त मैंने थोड़ा सा आपकी संसत के बारे में बात करना चाहता हूं, दो हजार चार में आपने एक नया एफिडेमिट लाया, जिसमें हर कैंडिडेट उसका दन दौलत के बारे में, सेल्फ डेक्लेरेशन, हमारा विदायक सब इतना ओनेस्ट है न, तो जाते हैं कि सेल्फ डेक तो लेकिन दो हजार चार में एलेक्टेट कैंडिडेट्स में, लोकसबा का एलेक्टेट कैंडिडेट्स में 32% करोड़ पती था, 32% करोड़ पती, 2004 में, एलेक्टेवल एफिडाविट में, जो कैंडिडेट कुद फिल अप करते हैं, सरकार नहीं करती हैं, एलेक्शन में कमिशन, कैंडिडेट कुद फिल करते हैं, 32% करोड़ पती था आपकी लोकसबा में, 2009 में 32% से 53% करोड़ पती संसथे, 2016 में 82% करोड़ पती, 82% करोड़ पती, आई ने सोचा हैं, इस बार, 2000, 19 में 100% क्रॉस करना ही पड़ेगा, लेकिन कुछ लोग बचा हैं तो तोड़ा मॉडेस्ट हैं बताने के लिए, तो 88%, 88% MPs of लोकसबा are self-declared करोड़ पती, आप ये नमबर कहा हैं से, Association for Democratic Reforms, ADR का, वो हर, हर election ये नमबर वो देते हैं, तो एक तरफ वो हो रहा है, दूसरी तरफ, बिलियनर्स बढ़ रहा है, अरभपती बढ़ रहा है, और एक तरफ आप देखिये, NREGS में क्या, नरेगा में क्या हो रहा है, मैंने comparison किया, अरभपती और NREGS वरकर का, वो अरभपती में, 121 अरभपती में, काउंसा नमबर वन है, जो इतना दन दावलत है उसके पास, नमबर टू और नमबर तीन, कंबाइन करेगा तो भी उनसे कम है, उसका नाम है मुकेश भाई, तो मुकेश भाई, एक साल में, 2017 में, जिस 2017 में, पूरा देश का नुकसान हुआ, एक साल में, 16.9 अरभ डॉलर कमाया, 60, वो कितना है, 16.9 बिलियन डॉलर कितना है, रुपिया में, उस समय, एक्सचेंज रेट पे, एक लाग पांच हजार करोड एक्सचेंज रेट गाउश था, एक लाग पांच हजार करोड रुपिया, बारा महीने में कमाया, तो मैंने तो मैंने सोचा कि अगर मैं एनारीजियस लेवरर हूँ मैं भी एक लाग पांच हजार करोड रुपिया कमाई कर सकता हूँ हाँ कर सकता हूँ तोड़ा टाइम लगेगा एक लाग सताइस हजार साल होगा एनारीजियस पे उतना कमाई करने के लिए वन लाग एड़ी सेनन ताउजिन एर्स होगा या एक सोव सटाइसी लाग एनारीजियस वरकर एक साल में कर सकते हैं यह है तो देखो जितना डिस्ट्रस बढ़ रहा है ग्रामी निलाखों में उतना कॉंसेट्रेशन उफ वेल्थ बढ़ रहा है राजदानी में मुंबई में यह सब जगह में मुंबई शहर हिंदुस्तान में सबसे रिचस्ट रिचस्ट सगी है और वहां से 90 किलोमीटर ताने में आदिवासी लोकों में 17,000 हंगर डेट्स पर यह यह बंबे हाइकोट में आया 2017 में और उसमें ज्यादा से ज्यादा आदिवासियों का बच्चे मैल नरिश्मेंट रिलेटेड डेट्स सरकार ने मान नहीं उसको तो जैसा यह समानता बढ़ रही है जैसा कराब हो रहा है जैसा कराब हो रहा है ग्रामीन इलाकों का लिविंग स्टैंडर्ड जैसा किसान ड्रॉप ओट होके लेबरर बन रहा है इसका रिपोर्टिंग एक बड़ा चैलेंज है और सिरफ ग्रामीन पत्रका कर सकते हैं लेकिन जब आप करेंगे दो प्रॉब्लम है एक तो प्लाटफॉर्म का प्रॉब्लम है कौन पब्लिश कर करेंगा दूसरा प्रॉब्लम है कि आपके उपर हमला है हमला सिर्फ फिजिकल टाइप अटेक नहीं है दूसरा टाइप भी है अरे अभी शहर में भी परंजोई गुहा टाकुरता नाम सुना पत्रकार है बड़ा पत्रकार है दिली से रिलाइंग गैस इंडस्ट्री के ओप पर लिका था, इंडिया's gas wars, Reliance Corporate ने उसको 100 करोड का 것은 करोड का सब करोड का नोटिस दिया, defamation tämä नोटिस, बड़े बड़े इंटलेक्शुलों और प्रोफेसर्स को भी स्व करोड पचास करोड जब रिलाइंग को सब करोड नोटिस देती है के वह जानते हैं कि उनके पास सब रुप रूप्याद को बाकि पत्रकार आ tut पॉस्वार्निन देर हैं लिए हमको वार्निंग देर हैं आप सब को आइसे लिए तो आपको भी आपको कतम कर दूए एक रैकेट आफ्टर दी अधर अभी फसल भीमा योचना मैंने कहा और बार-बार कहा और मैं कुद एक बार और कहता हूं यह रफेल स्कैम से भी बड़ा है रफेल का कितना है 58,000 क्रोड अटावन अजार करोड है अब तक पब्लिक मनी इसम 58,000 करोड और वो पैसा किसान के लिए नहीं जा रही है भाइसा कोर्परेट के जा रही है इंशोरंज कंपिनीस की हाथ में जा रहे हैं और आर्टी आई किया आप सब जाते हैं पत्रकार लोग जाते हैं त्रिब्यून अकबार चंदिगर में आप सब जाते हैं बड़ा कर्चा हुआ सेंटर और स्टेट का दोनों का इस पे पहला चौबीस महीने में तेरा कॉर्परेट कंपनी इस तेरा कॉर्परेशन इंशोर्ण कंपनी इस उसने पंद्रह हजार नव सव पिच्छानवे करोड़ प्रॉफिट बनाया मतलब हर दिन का अवरेज प्रॉफिट इक्कीस करोड़ यह आर्थी आई फिगर सरकार डिलाई नहीं करती है और यह और यह फसल भीमा योजना इतना कराब स्कीम है कांसार राज्य पहले विच स्टेट फस्ट सेड हमको यह नहीं चाहिए हम दूसरा प्रोग्राम कहते है जुलाई इस साल में मोदी जी का गुजरात अप्तिंग आउट फस्कीम देव रिक्वेस्टेट सेंटर वी दो आप वी वांट वारों स्कीम अगर मोदी जी का हॉम स्टेट बता रहा है कि यह नहीं कर सकते हैं तो आप सब्जो दूसरों का हालत सब्जों तो यह big problems are coming up and जो बड़े intellectual हैं जो यह सब लिखते हैं corporate लोग के लिए एक देखे आप देखे पिछले 5 साल में 2014 में जब यह सरकार आये पत्पे उसका promise किया था बारा महीने के अंदर हम स्वामी नादन कमिशन तरफ की तरफ MSP देंगे cost of production plus 50% वो 2014 में promise किया बारा महीने के अंदर Supreme Court में effidavit डाल दिया हम यह नहीं कर सकते हैं unfeasible it will distort market prices 2016 में Honorable Radha Mohan Singh उस समय का कृषी मत्री बताया हमने ऐसा एक वादा नहीं किया कभी 2017 में बताया अरे स्वामिनादन सब चोड़ो MP का model देखो हमारा शिवराज चवान जी का model एक बड़ा intellectual economist उसके उपर एक बुकलिका IIC में inaugural हो रहा था उसी दिल मांडसार में पांच किसान को मारा दिया उसका यह MP model मांडसार में पांच MP का तो लेकिन यह elite intellectuals देख जब आप कहा कि मैं public intellectual हूँ मैं कमेशा सोचता हूँ कि यह public intellectual का मतलब क्या है बाकि सब private हो गया क्या think tanks में दिली का think tanks में वो सब private intellectuals है हमको अच्छा प्राइस नहीं मिला अब तक तो यह public और प्राइबेट है तो यह the elite intellectuals are writing for the corporates by the corporates of the corporates यह उसका जड़ पत्रकारिता में अभी दो स्कूल है सिर्फ दो स्कूल है पत्रकारिता एक स्कूल है पत्रकारिता दूसरा स्कूल है stenography और आपका अकबार और चैनल में जो आ रही है वो 80% है stenography जो मालिक बोलते हैं वो लिखते हैं और जो लिखना है वो नहीं कर सकते हैं उसके पास ताकत नहीं है मैं एक website चला रहा हूं People's Archive of Rural India बताया जीते तेरा बाशा में लगाता हूं हमने मुझको बड़े बड़े पत्र का फॉल्स नेम के अंदर हमको आर्टिकल्स दे रहा है फिल्म्स दे रहा है टीवी से क्यों उनकी चैनल और उनकी अद्बार में वो पब्लिश होने वाला नहीं मेरा सीनियोरिटी का लोग हमको दे रहा है अरे मैंने उसको गया उसका कुछ स्टोरी करना था और मैं जानता हूं कि आप पारी में ये लेंगे इसलिए कि वो भी एक जमने में पत्रकारिटा में आया अच्छा काम करने के लिए समाज को सुधारने के लिए इसलिए हम सब आये हैं इसमें पत्रकारिटा में आइडियलिसम पे आए है गांधी अंबेड कर बहगत सिंग किस चीज़ पे आए है पत्रकारिता में आइडियलिसम में आए है सोशल चेंज पे आए है इस पे आए है अभी हम क्या कर सकते हैं जब ये और मैं ये भी आपको कहना चाहता हूँ जो हम क्रिशी संकट कहते है वो आज क्रिशी संकट नहीं है क्रिशी से बहुत आगे निकल गई है वो समाज का संकट बद गई है पूरा एग्रेरियन समाज कलाप्स हो रहा है सिर्फ किसान नहीं जो मिस्त्री जो मिस्त्री जो मोची जो दर्जी ये सब कॉलाप्स हो जाते हैं जब किसान कोलाप्स हो जाते हैं तो allied occupation सब कोलाप्स और मैं कहता हूँ कि सिर्फ समाज का संकट नहीं है जो हम पहले कृषी संकट और फिर agrarian संकट कहा अभी और समाज का संकट कहा बन गई सभ्यता की संकट हमारा सभ्यता किस पे बेस है छोटा किसान छोटा के बुदू इनके उपर बेश रहा आपका civilization वो भी कत्रे में है तो ये एक civilizational crisis सभ्यता की सकट हो सकता है और मैं आकरी में ये भी कहता हूँ एक crisis ये जितना तक जो आग हमने कृषी में जला दिया अभी middle classes तक पहुंच गई तब भी हम आवाज नहीं उटाते हैं और मैं कह रहा हूँ कि जब हम चुप चाप बैटे थीन लाग बीस हजार किसान आत्मात्या कर चुका है और क्या समाजे जो silently accept करते हैं मैं कह रहा हूँ कि ये हमारा इंसानियत की संकट है it is a crisis of our humanity in this crisis how do the ग्रामीन पत्रकार फंक्शन मैं किर आद्वाइज दू हूँ आपको you are the ones who are experiencing it मैं करते करते ग्रामीन पत्रकार चार करके बाग जाता हूँ मेरे गर में चहर में the difficulty is yours और एक बड़ा issue आ रहा है उसको बग करके एक इशु जो आ रही है discussion नहीं हो रहा है कुछ debate नहीं हो रहा है और reporting जो हो रहा है press में वो Antarctica में कुछ हो रहा है melt हो रहा है और Amazon forest में fires हैं और Australia में fires हैं यह है climate change का इशु और मैंने महाराष्ट्रा मराथी ग्रामीन पत्रकार संग को भी यही कहा वो वातावरन की संकट जो मैं कहता हूँ मौसम की महा संकट नोबडी एंस के रिपोर्ट इट जो नगरी पत्रकार आता है उसको बहुत डिफिकल्टी से गाए काई और भाइस का फरक बता सकते हैं और गेहु और चावल का फरक बता सकते हैं climate change मैं देख रहा हूँ अभी हमारा पारी पीपल्स आर्काइब रूरल इंडिया नेशन वाइड रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट हम कर रहा है भाइस आप इंदी में हैं पूरा हमारा चावदा रिपोर्ट बीस रिपोर्ट तक कर रहे हर जोन से अरुनाचल हीस्टन हिमालियास लडाक वेस्टन हिमालियास तमिलनाडु रामेस्वरम फिशिग कम्यूनिटी महराष्ट्रा गौर बफलो और कॉलापूर और मुंबई कोस्टल रोड वी अथुएंग क्लाइमेट छेज रिपोर्टिंग अलग तइप अलग स्टाइल से जो ग्रामी पत्रकार कर सकते हैं यह हैं कुछ साइटिस्ट का कॉमेंट नहीं है या कलेक्टर का कॉमेंट नहीं है एक्सपर्ट को भी बात कर रहे हैं वह एक्सपर्ट वैलिडेट कर रहा है वह आम लोग कर रहे हैं कहते हैं एक्सपर्ट्स आर कंफर्मिंग यह जाते हैं कि फरक तापमां मौसम वातावरन शेहर में वी यूज अल इस टर्म्स इंटर चेंजबली वह ऐसा नहीं कि फिशर्मन लोग वह जानते हैं फरक वात इस दिफ्रेंस ब्ट्वीन टेपरेचर वेदर एंड क्लाइमें कि फिशर्मन लोग वातावरन शेहर में पार्किस्तान बंगलादेश नेपाल भूतार श्री लंका यह हैं यूनाइट नेशन को कहना है कि यह इस एरिया में बुरी तरह आरे हैं वातावरन यह मौसम की जो मैं कहता हूं मौसम की महा संकत है क्या रिपोर्टिग हो रहा है क्या डिसकॉर्शन हो रहा है पर मोदी जी जाता है पैरिस में अब बहुत जगा जाते हैं पैरिस नहीं घुमते रहता हैं वहां कुछ पीच जेते हैं climate change के बारे में और कुछ नहीं पब्लिक मॉबिलाइजेशन, देखो जो पैस्टोरल नुमैट से इस्टन हिमालिया वो सोच के कुछ सोलूशन कोज रहे, फिशर्मन है, तमलनाडु में, तमलनाडु का फिशिंग कम्यूनिटी जो रामेश्वरम पे है, उसने कुद एक कम्यूनिटी कोपरेटिव रेडियो स सब्सक्राइजेशन करने के लिए ये था बार्य में एड्योकेशन करने के लिए था बेहर इसकाल कॉध क्लिमटेशे इसलिए के नुक्साद किसको होरा है, अरे जो कॉस्टल एरिया स्विटिग हो जाका है, तो अमीर लोग सब उसका Switzerland में जा सकते हैं Himalayas में जा सकते हैं आम लोग क्या करेंगे कैरल सबसे पहला राज्य हैं जो सफर होगा rise in sea levels पे or they understand something is happening only granul patrakar can do this now how do you survive अभी अभी तो अमारा हालत बुरा हालत है और कराब होने वाला है मेरी समझ में platform होना चाहिए network होना चाहिए अभी एक बात है देखो यह crisis इतनी दूर रह गई 2,00,000 IT workers को उसको बेरोज़गार होगा अगले साल में 70,000 unemployed हुआ 2018 में I am wanting like how we did आप लोग cooperative websites बनाएगे journalist का यू हाट दस लोग एक जिल्ला में एक website बना सकते हैं या पूरवांचल के लिए एक website बना सकते हैं हम मदद करेंगे People's Archive of Rural India विल हेल्प यू यह इसका प्राइवेट कंपनी मत बनाएगे यह आप कुछ ट्रस्ट का ऐसा कुछ बनाएगे अचली इस यूर चोइस अगर cooperative बना है society बना है यूर चोइस लेकिन इंडिविजुल एक इंडिविजुल वक्ति वे जो कहता है कि मेरा परस्नल कंट्रोल चाहिए तो आप प्राइवेट बनाएगे लेकिन यू त्राइग फॉर अ बिग वेबसाइट कवरिंग अल दिस्ट्रिक्स अफू कि अधू इस काईड अफू प्लाटफॉम तो मिलेगा और आप अड़र्टाइजिंग ले सकते हैं वसाब अलग बात है ते कि अग्बार में 70% आपका न्यूस्प्रिंट कॉस्स है वो हर रोज यह नहीं देना चाहते हैं और बहुत सारा आइडियलिस्टिक बच्चे नवजवान लोग है आई-टी वरकर्स में जो आपको हेल्प करेंगे मदद करेंगे इसको सेट अप करने के लिए दूसरा network of journalists for protection up you have already launched it usko support करके संगटन बनाओ री रिवाइब the unions of the journalists you for the protection of journalists also we need networks matter other kuchoga jaisa power jaiswal ko waz other kuchoga का, every journalist in the country should know of it in 24 hours, every journalist should know of it in 24 hours, okay, वहां भी Professor Vijay Prashad के साथ मैं कुछ सोच रहा हूं की, attacks on journalist का एक site बनाएंगे, network बनाएंगे, इसमें solution नहीं होगा, लेकिन एक solution की तरफ पहला कदम हम ले सकते हैं, तो ये मेरा, this is what I wanted to share with you, मेरे लिए ग्रामीन पत्रकार और incredibly important, इसलिए मैंने एडिटर्चिप छोड़ के शिरफ ग्रामीन पत्रकार था किया उस 1993 में से मैं मैंने ची और 1980 से भी कुछ तो किया थोड़ा, लेकिन 1993 से फुल टाइम किया, अभी चबीस साल हुआ, फुल टाइम उसमें, और मुझको इस इंस्पारिंग, रीजुवनेटिंग तिंग, कल मैंने रीउनियन कर रहा हूं, United News of India दिली में, और आखरी कहानी बोलके बता के, जैसा मुझको एक छोटा सा कस्बा का पत्र का एक सबख सिकाया, investigative journalism में, उस समय, जैसे, I had not yet joined UNI, 1979, मने जा रहा था, to look at what is happening, मेरा बहुत सारा दोस्ता, अपन, मनन, वो लोग सब था उसमे, UNI में, वो बागपत रेपकेस हुआ, बागपत रेपकेस, फेमस था, 79 एंड में, चैनल सिंह जी का Constituency, माय अत्याट, तो, PTA में स्टोरी आ गया, एक छोटा सा स्टोरी, Reported Rape in Home Minister's Constituency, एक स्टोरी आ गया, तो हमारा UNI का एडिटर, उसने, मैं नाम नहीं लेता हूँ किसी का भी इसलिए कि, कुछ लोग स्टिल, UNI का एडिटर आके रोया, आफिस में, PTA का स्टोरी मिल गया, आपको नहीं मिला, क्या करें, तो एक स्ट्रिंगर फोन किया आपने बागपत को, बागपत वाला, बागपत मीरट का स्ट्रिंगर था, उसने कहा, चिंता मत करिये सहब, मैंने आपको दस मिनिट में स्टोरी दिलवा देता हूँ, और दस मिनिट में स्टोरी दिलवा दिया, और इस सेट उस तरफ डेली आफिस में सोच यह है कि यह जन्यून होगा, खोई दी, इंसान, दस पंद्रा मिनिट में इतना बड़ा स्टोरी नहीं लास किते हैं, लेकिन कैरी किया, और सही रहा, स्टोरी वो कंफर्म हुआ, सब हुआ, तो उसके बाद मैंने बीस साल पत्रका को नाम नहीं लेता हूँ, मैंने बीस साल उसको हैरास किया है, यार बड़े बाई, आप मुझको बताओ, कैसा मिला यह स्टोरी दस पंद्रा मिनिट में, बताईए कैसा मिला आपको यह स्टोरी, बीस साल के बाद एक दिन, एक लाइटर मूड में था, स्पिरिटेड मूड में था, वो बताया कि एक दोस्ता उनका एक चोटा ओफिस, वो पोली स्टेशन के ओपजिट है, उपर है, इसने यहां से वो स्टेशन हाउस ऑफिसर का फोन करके, जब वो फोन उटाया, इसने बताया, आपका एक मिनिट जान बच्चे है, मैं डी आई जी वेस्टरन रेंज बात कर रहा हूँ, एक मिनिट के अंदर बताओ क्या क्या हुआ, वो बिच्चाराग मिनिट सब बता दिया, यह 20 साल के बाद हमको बताया, मैंने अरे यार हमको क्यों नहीं बताया, उसे कहा यार यह मिरट है, यह बागपत है, अगर मेरा नाम पता लग जाएगा तो एक और रेप केस होगा, धन्यवाद, क्या है?